दोस्तों, कोयले में किस तरीके से खदान के अंदर क्या गड़बड़ियाँ होती है, आज हम आपको स्क्रीन पे दिखाने वाले हैं और आपको बहुत ही सा, साधारण शब्दों में, साधारण आसानी से आपको हम समझाने वाले हैं, ताकि खदान में किस तरीके से जो गलत काम किए जाते हैं और जिसका पर्दाफाश लगातार हम आप तक लेके आ रहे हैं। ये इसे स्टॉक कहा जाता है। स्टॉक यानी कि जब माइंस के अंदर से, खदान के अंदर से जो कोयले निकलते हैं, उस कोयले को क्रश होने के पहले उसकी साइज़ बहुत बड़ी होती है। स्टॉक यानी कि क्रश के पहले का जो कोल होता है उसे स्टीम कोल कहा जाता है, जो कि काफ़ी अच्छे क्वालिटी का कोल होता है। और वो स्टॉक से अभी तक क्या होता था कि जो ट्रांसपोर्टर हैं, जो कोल का टेंडर लेते हैं, वो डायरेक्ट स्टॉक से कोयला भरते थे और स्टॉक से भरने के बाद में वो डायरेक्ट माल जो यानी कि कोयला पावर पावर प्लांट को या फिर मालगाड़ी में रैक भरने के लिए, ट्रेन भरने के लिए अलग अलग जगहों पे सब अपने अपने ज़रूरत के हिसाब से उसको भेजते थे, जबकि ऐसा करना पूरी तरह से गलत है। लेकिन इसमें अच्छे ग्रेड की कोयला होती है और अच्छा कोयला मिलना, इन सबको आदत हो गई है कि अच्छा कोयला ही हमें भेजना है, अच्छा कोयला ही हमें देना है, जिसकी वजह से ये डायरेक्ट स्टॉक से कोयला उठाते हैं, जबकि नियमतः यह तो पूरी तरह से गलत है। अब सही क्या है, सबसे बड़ा सवाल ये है। तो सही ये है कि स्टॉक से कोयला उठा करके CHP यानी कि कोल हैंडलिंग प्लांट जिसे कहते हैं, उसे CHP में डालना है। CHP में कोयला को क्रश किया जाता है। आप देख रहे हैं, या फिर आप कभी माइंस घूमेंगे तो आपको समझ में भी आएगा कि CHP कोल हैंडलिंग प्लांट में जाने के बाद में कोयले जो स्टॉक से जो स्टीम कोयला उठाया जाता है उसे क्रश किया जाता है। अब नियम ये भी है कि इसकी जो साइज होनी चाहिए, जो यहाँ पे आप देख रहे हैं छोटे-छोटे कोयले वगैरह जो जा रहे हैं, वो 100 एम एम के ऊपर नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ की जो साइज़ है वो तो काफ़ी बड़ी है, मतलब हो सकता है 10 फीट की हो, 5 फीट उसकी लंबाई हो कोयले की, बहुत बड़ी होती है, लेकिन नियमतः 100 एम एम के ऊपर उसकी साइज़ नहीं होनी चाहिए। तो रूल ये है कि पहले स्टॉक से स्टीम कोल को उठाना है और उस स्टीम कोल को CHP में लेके आना है ताकि उसे क्रश किया जाए। क्रश करने के बाद उसे CHP से फिर अलग-अलग प्लांट में या फिर रेल की रैक भरने के लिए उसे भेजा जा सकता है। तो यानी कहना ये था कि जितनी भी रोड सेल के अलावा खास करके बात करें जो पावर प्लांट में या फिर जो रैक वगैरह भरने के लिए जो गाड़ियाँ जाती है, उसे बंकर से यानी कि CHP से ही उसे कोयला लेकर जाना चाहिए। यही नियम है, यही रूल है। लेकिन स्टॉक से कोयला की गुणवत्ता अच्छी होती है, इसलिए यहाँ की आदत लगी हुई है। और ख़ास बात तो ये है कि जब ये स्टॉक से CHP का एक टेंडर होता है जिसे जॉब वन या जॉब टू के नाम से जाना जाता है। तो इस यहाँ से स्टॉक से CHP में लाने के लिए अलग से प्रति टन इसके लिए पैसा कोल माइंस से या कोल इंडिया की तरफ से उसका अलग से टेंडर होता है। लेकिन यहाँ से यहाँ ना डालते हुए इसमें भी कई बार गड़बड़ियाँ होती हैं कि यहाँ से यहाँ अगर वो माल डालते हैं यानी कि कोयला डालते हैं तो उसके लिए अलग से बिल निकाल लेते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं डायरेक्ट यहाँ से कोयला लेकर निकल जाते हैं। तो दोस्तों इसमें कई चीज़ें हैं जिसको हम आप तक लेकर आए हैं और इसमें हम काफ़ी चीज़ें आपको समझाना भी चाहते हैं कि स्टॉक में सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि यहाँ पे अच्छा कोयला मिलता है और जो CHP होता है, CHP में जब हम उसको क्रश करते हैं तो क्रश करने के बाद में उसके साइज छोटे हो जाते हैं, तो उसमें पत्थर या फिर अन्य भी कुछ चीज़ें होती हैं जो आ जाती हैं। तो कोयले का जो रेशियो है वो एक्चुअली सिक्सटी फोर्टी का लगभग होता है और वही लेकर इनको जाना है। लेकिन इनको स्टीम की आदत लगी है तो, लेकिन अभी तक किसी ने आवाज़ उठाया नहीं। लेकिन BCN ग्रुप और हम आप तक सच्चाई लेकर आए हैं। पिछले एपिसोड में हम आपको हमने दिखाया कि सपरा ट्रांसपोर्ट द्वारा किस तरीके से अवैध कार्य किया जा रहा था और जिसका एक उदाहरण मैं आप तक लेकर आया हूँ। ऐसी कई गतिविधियाँ हैं जो हम आप तक लेके आएंगे और आपको समझाएंगे भी। और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में भी आई होगी कि स्टॉक से कोयला उठाना किसी भी ट्रांसपोर्टर के लिए ये उचित नहीं है और कोल इंडिया को CHP के नाम पे सिर्फ एक चूना लगाया जाता है, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया। लेकिन अब इसको बंद कर देना चाहिए क्योंकि लोग जागरूक हो गए और हम आप तक सच्चाई लेकर आए हैं और आगे भी लेकर आते रहेंगे। गोंडेगांव खदान माइंस nagpur WCL एरिया के अंतर्गत, nagpur एरिया के अंतर्गत का एक माइंस है जिसमें घटना हो और घटना के बाद चीज़ें सामने आने लगी और लगातार हम उसके पीछे लगे हुए हैं। और अभी कई अहम जानकारियाँ हम आप तक लेकर आएंगे कि किस तरीके से कितना वो स्टॉक से माल उठाना चाहिए और कितना उठाते हैं और उनका टारगेट क्या होता है और फिर अपना टारगेट कैसे पूरा करते हैं, उस पर भी हम चर्चा करेंगे अगले एपिसोड में। आप देखते रहें अपने दोस्त Veer Singh के साथ INBCN News।